नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है कगनौ और स्वागत है आज किस वीडियो में आज किस वीडियो में हम बात कने वाले हैं डिस्क ब्रेक्स के बारे में AGP जी के आज की वीडियो काफी दिनों बाद में आई है लेकिन अब I promise AGP की वीडियो फ्रिक्वेंटी आती रहेगी बात हम आज करने वाले हैं डिस्क ब्रेक में होल क्यों होते हैं यह बहुत चाहँ पूचयाँ नालग क्वेश्चन है लेकिन इसके साथ में एक और चीज में हमेशा एड करना चाता था यूजिली कमेंट में आंसो कर देता लेकिन हर जगें आंसो करना पॉसिभिल नी होता था वह यह कि यूजिली क्या आता है एक तो plane disc brake होता है एक होता है यह होल वाला जो होता है जो गोल डिस्क होती है उस पे आपका ब्रेक क्वार करता हुज है यूँ प्रेशर बनाथा Forgive और यह जो दबाव यह दिए से बहुत सारी गर्मी हीट जनरेट होती है आप सोचो के एक इतनी भारी गाड़ी इतनी तेज चलती हुई गाड़ी पर अचानक से वो डिस्क जो है उस पर अगर फोर्स डाला जाए तो फ्रिक्शन के वज़े से कितनी ज़्यादा हीट जनरेट होती है अगर आप छुटा सा ज़्यादा हीट उनमें जनरेट होता होगा याप सोची सकते है अब वो हीट जो है उसको दूर करने के लिए कैसे उसको हीट ज़्यादा जल्दी ठंडी हो जाए उसके लिए यह टेकनीक्स होती है होल और स्लोटेट जिसकी में बात कर रहा हूं उन सब की बात करते हैं अप सबसे पहले नॉर्मल जो आप डिस्क देखते हो गाडियों में अपनी जो कार्स होती है उसमें आप दिखते हो कोई होल ने नजर आता है लेकिन उसके बीच में कभी हाट डालना मतलब जो डिस्क प्लेट है उस प्लेट जो मोटी होती हो उसके बीच में कभी अंगली डालो जितना पैड को जितना एरिया ची होगा न इन अच्छा एफेक्टिव प्रेसर क्रेट करने को वह एरिया ऊप्रूड जाएकगा खड़ों की उजए से हो गाश्यारी ओगा इरिया कम हो जाएगा और बेखिशिती चाप जाएगा चोटी गाडियों में प्रूज में अब होल्स दिखते हैं और कुछ बाइक जैसे की RTR जो है उसमें आप दिखोगे की डिजाइन वाले डिस्क ब्रेक होते हैं तो वो जो है बाइक में इसलिए आता है क्योंकि बाइक का वेट कार से कम होता है और वहां पे आपको जो है सर्फिस एडिया कम भी हो तो चलेगा लेकिन हीट क् वेट को निकालने के लिए जो हना का निकालने नहीं कि आ हुए उसको निकालने के लिए और गैसा सो कれsystem को के लिए अन तीन आप 15 बाइक कर देजाते हैं और बाइक क्योंकि भारी नहीं होती है इसलिए उनमें होल्स जो है वो जादा surface area नहीं खाते है ऐसा कोई issue नहीं होता है लेकिन आप दिखो कि बड़ी बाइक से उनमें जरूर थोड़ी बड़ी साइज का डिस्क दिया जाता है ताकि जो है surface area बड़ा मिले brakes जो है बेटर काम क अब यह जो slotted disc है यह आम तोर पे जो brake pad है वो बहुत जल्डी घिस दिती है इसलिए slotted disc जो है आप mostly जो performance cars है यह बहुत high-end performing motorbikes है उनहीं में देखे होगे आम तोर पे slotted वगेरा जो है अपनी यह economical cars वगेरा है consumer जो जादा mass-market cars और bikes है इनमें नहीं देखने को मिलेगा आपको कुछ लोग शौकिया तोर पे लगवा लेते हैं जैसे कि Kia Stinger जो है उसमें काफी लगाते है बट कई लोग उसमें लगाते हैं looks वगेरा के लिए slotted disc जो है लगाया जाते हैं अलांकि वो brake pad बहुत जल्दी गिस देती है तो slotted disc जो है वो ज़्यादा popular है जब आपके brake pad जो है वो सिरामिक या carbon fiber हो तो वहाँ थोड़ी सी ज़्यादा वो popular है अब डिस्क जो है वो आप तीन तरखी के दिखते हैं नॉर्मल उसके बाद में होल्स वाली और slotted जो की नॉर्मल डिस्क पर slots बनाए होते हैं तो में काम होल्स का heat को dissipate करना है हीट नॉर्मल कार्स में भी होती है लेकिन उनमें वेंट होते हैं बीच में आप अगली बार जब यह अपनी गाड़ी के डिस्क ठंडा हो मतलब गाड़ी खड़ी हो आप देर से तो उसमें हाथ लगाना अंदर के तरफ हाथ डालना आप होल दिखेंगे और जिनमें होल होत होते हैं उसमें तो होल रैसे दिखते हैं आपको बाकी तो बस यही है एज़ी जी की आज किस वीडियो में इमीद करता हूं दोस्तों एज़ी बीजी की वीडियो को पसना आगे को पतना है दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं अगली वीडियो देखल दोस्तो हेलमेट पहनिए, सीध बेल पहनिए, सुरक्षि चलिए, धन्यवाद.